नमस्कार, INBCN NEWS की खास मुलाकात कार्यक्रम में मैं क्षितिजा देशमुख आप सभी का स्वागत करती हूँ। हमारे साथ आज उपस्थित है गोपाल ढोमणे, जो कि वास्तु आचार्य है, साथ ही वास्तु सुदर्शन वास्तु के वो फाउंडर भी है। बहुत बहुत स्वागत है सर आपका इस कार्यक्रम में।
धन्यवाद।
इस, इस वास्तुशास्त्र के बारे में जो है चर्चा करने वाले हैं। वास्तुशास्त्र जो है क्या मतलब वास्तुशास्त्र क्या होता है, क्या बताना चाहोगे?
वास्तुशास्त्र यह एक साइंस है, ठीक है। वास्तु का जो उपयोग है वो हज़ारों साल पहले से हमारे भारतीयों की परंपरा रही है और हज़ारों साल पहले राजे हो गए, महाराजे हो गए और अभी तो जो है फिल्म इंडस्ट्री है पूरी, इसका वो उपयोग करते हैं अपने आगे बढ़ने के लिए, सक्सेस होने के लिए। ये जो साइंस है अपने लिए बहुत ज़रूरी है। आप इसका जो इस्तेमाल है अपने आगे बढ़ने के लिए, सुख, शांति, धन और आरोग्य के लिए निश्चित कर सकते हो। यह जो वास्तुशास्त्र है यह मतलब वास करने योग्य स्थान जो हमारा होता है, मतलब रहने योग्य स्थान, जहाँ पर भी हम रहते हैं, हमारा घर हो, फैक्ट्री हो, शॉप हो या फैक्ट्री या फिर कोई भी ऐसा वास्तु जहाँ पर हम रहते हैं, तो वह अगर अच्छा है, संतुलित है और वहाँ पे रहने के बाद हमको अगर ऐसा लगता है कि मुझे अच्छा महसूस हो रहा है, तो वह संतुलित वास्तु कही जा सकती है। अगर वहाँ पर जाने के बाद अगर आपको ऐसा लगता है कि मुझे अनईजी लग रहा है, अच्छा नहीं लग रहा है, मन मन में अशांत हो अशांत हो रहा है, तो ऐसा समझना चाहिए कि वहाँ पर कोई ना कोई वास्तु दोष हो सकता है। और इसको हम साइंस के बेस पर हम उसको एनालिसिस कर सकते हैं, उस दोष को दूर कर सकते हैं और उसको डॉक्यूमेंटेशन करके उसको निश्चित तौर पर आगे बढ़ने के लिए उसको हम यूज़ कर सकते हैं।
वास्तु दोष हमारे वास्तु में है, ये कैसे पहचाना जा सकता है और इसे दूर भी कैसे किया जा सकता है, क्या बताओगे?
देखिए, ये जो फाइव एलिमेंट्स है, है ना, ये जो पूरा निसर्ग है, जो पूरा संसार चल रहा है, फाइव एलिमेंट्स पे चल रहा है। जैसे अर्थ एलिमेंट है, है ना, वायु एलिमेंट है, वाटर है, फायर है, और ये जो पांचों जो एलिमेंट है, तो यह इसका संतुलन अगर हमारे शरीर में, हमारे बाहर वातावरण में है, तो ऑटोमेटिक हम हमारे शरीर को संतुलित रख सकते हैं, हमारे वातावरण को संतुलित रख सकते हैं और उसका पॉजिटिव जो रिजल्ट हम ले सकते हैं। जो हमारे अंदर है वही बाहर है। फाइव एलिमेंट जैसे हमारे अंदर है ना, वैसे ही आप आपके घर में उसका एनालिसिस कर सकते हो। अगर मान लीजिए कि आपका किचन अगर आग्नेय कोने में है तो वास्तु आपकी संतुलित रहेगी, अग्नि संतुलित रहेगा। अगर वही अग्नि अगर वह नॉर्थ में चली गई, अगर वह वाटर एलिमेंट की दिशा है, नॉर्थ दिशा, वहाँ पे अगर आपकी अग्नि शिफ्ट हो गई तो मान लीजिए कि वहाँ पर आपका पैसे का नुकसान होगा, नई अपॉर्चुनिटीज़ आपकी क्रिएट नहीं होगी।
और हेल्थ के इश्यूज आएंगे। ये क्यों होगा? क्योंकि फायर आपका शिफ्ट हो गया है नॉर्थ में, क्योंकि वो वाटर एलिमेंट की दिशा है। ठीक उसी प्रकार अगर मान लीजिए कि ईस्ट जो है वह वायु दिशा की दिशा है, अगर वहाँ पर किसी भी प्रकार से आपका अग्नि शिफ्ट हो जाता है तो आपके कनेक्शंस ख़राब हो गए, आपकी जो कम्युनिकेशन है आपको पता लगेगा कि जैसे ही आप, आप उस घर में गए हो तो छः या सात महीने में अपनी एक महीने एक साल में आपको कम्युनिकेशन में कमी आ रही है, आपकी जो सोशल एसोसिएशन है वो ख़राब हो रहे हैं। यह क्या कर रहा है कि आपका जो इनबैलेंस है हमारे घर का वह ऑटोमेटिक आपको उसका रिजल्ट देगा। एक आपको मैं एक बताना चाहता हूँ कि देखिए हमारे शरीर के अंदर वात, पित्त और कफ, यह तीनों चीज़ें हैं। आप बीमार होते हो तो डॉक्टर क्या करता है कि उसको बैलेंस करने के लिए कोई मेडिसिन आपको देता है। वो मेडिसिन दे के क्या करता है कि उस जो असंतुलन तत्व है उसको बैलेंस करता है। ठीक उसी प्रकार हमारा जो ये हमारा वास्तु है, यहाँ पर भी फाइव एलिमेंट्स है, विराजमान है, जो कि अदृश्य रूप में वहाँ पे है, उसको महसूस कर सकते हो आप। और इसके लिए पुराणों में इसकी विधि दी, दी गई है, बताई गई है। और साइंस के बेस पे अगर सिक्सटीन जोन्स को हम, हम वर्क करते हैं, सिक्सटीन जोन्स में, फाइव एलिमेंट्स में, तो इसको अगर हम सही तरीके से बैलेंस करते हैं तो आप ये समझ सकते हो कि जैसे ही हमारे शरीर के अंदर कोई मेडिसिन हमने डॉक्टर से लिया तो संतुलित हो गया, हमारे वास्तु में अगर उस तत्व को हम संतुलित कर लेते हैं तो ऑटोमेटिक उससे संबंधित जो भी समस्याएं हो वो ऑटोमेटिक दूर होगी।
साइंटिफिक दृष्टिकोण से जो है वास्तुशास्त्र को कैसे देखा जा सकता है, क्या बताओगे?
साइंटिफिक दृष्टिकोण आप, मैं आपको एक बताना चाहता हूँ कि आप किसी भी जो एक बड़ा मंदिर है, जैसे अभी हमारे भारत में काफ़ी सारे मंदिर से तिरुपति का है, काशी विश्वनाथ है, जो भी बड़े मंदिर से जो कि बड़ा नाम है उसका, तो पूरी पश्चिम दिशा में टिल्टेड टू वेस्ट है, थोड़ा टिल्ट है और एक ही दिशा में वो विराजमान है और काफ़ी सारा नाम उन मंदिरों का हुआ है। तो ऐसे कैसे हो सकता है कि भाई ये जो मंदिर बने हैं सबको बड़ा नाम मिला है और एक ही जगह पे पश्चिम दिशा में विराजमान है। तो यह जो हमारे जो पूर्वज थे, जो भी साइंटिस्ट थे, आज हम उसको शास्त्रज्ञ बोलते हैं, तो उन्होंने सभी चीज़ों को सही जगह पे रखने के बाद किस प्रकार से वह गतिमान होती है इसके लिए वह बताया गया है। कोई भी चीज़ों को आप गतिमान करना चाहते हैं तो सही जगह पे आप अगर उसको रखते हो तो उसका सही इफेक्ट आपको मिलता है। आप साइंस के ओर आप देखना, देखना चाहोगे तो ये जो सोलह ही दिशाएं हैं, जैसे आप चार मुख्य दिशा है, जैसे उत्तर दिशा है, पूर्व दिशा है, दक्षिण है और पश्चिम दिशा है, और चार उपदिशाएं हैं, जैसे वायव्य कोण है, ईशान कोण है, आग्नेय कोण है और नैऋत्य कोण है। यह उपदिशाएं हो गए। हम क्या करते हैं कि उसमें भी सब जो दिशा है उसमें निकाली गई है, तो कि माइक्रो लेवल पे हम उसमें वर्क करते हैं।
आठ में से अगर हम ऊपर दिशा को देखते हैं तो सिक्सटीन जोन्स हो गए, जिसको हम कैटेगराइज कर सकते हैं। और हर एक जो दिशाएँ है उसकी जो प्रॉपर्टी फिक्स है, जैसे उत्तर दिशा है आपको अपॉर्चुनिटीज़ देगी, पैसे का आपको नया अवसर देगा। पश्चिम दिशा, उत्तर दिशा आपको क्या करेगी, नया अपॉर्चुनिटी देने के बाद पूरब दिशा आपको कनेक्टिविटी देगी। दक्षिण दिशा आपको क्या करेगा कि नेम और फेम देगा। पच-, जो पश्चिम दिशा है गेन्स और प्रॉफिट देगा, सेविंग की दिशा है। सभी जो उसके जो एट्रीब्यूट्स है फिक्स है। आप अगर दिशा को पकड़ सकते हो और उसके हिसाब से अपने जीवन को डिज़ाइन कर सकते हो तो आपको आगे बढ़ने से कोई नहीं रख सकता। और यही साइंटिफिक वास्तु है। सही प्रकार से राइट जोन राइट एक्टिविटी अगर आप आपके घर में कर सकते हो तो निश्चित तौर पे आप आगे बढ़ोगे। अपने जीवन में जो भी समस्याएँ चल रही है, जो भी आप कठिनाइयों का सामना कर स-, कर रहे हो, तो आप देखिए कि जो भी बड़ा जो फिल्म इंडस्ट्री है, सभी लोग वास्तुशास्त्र का अवलंब करते हैं। उन्होंने उसको अपनाया है, न्यूमरोलॉजी को अपनाया है, ज्योतिष शास्त्र को अपनाया है। तो ये क्यों करते हैं? आप, अ, किसी के भी बड़े जो स्टार है उसके नाम देख लीजिए, उन्होंने उनके स्पेलिंग्स में उनके नाम चेंज कराए हैं। ऋतिक रोशन हो, अक्षय कुमार हो, तो उन्होंने एडिशनल उसमें नाम ऐड किए हैं, तो वो उसका उपयोग करके उसमें से बेनिफिट ले रहे हैं। मतलब ये साइंस है, सिर्फ हमको पता होना चाहिए कि उसका एनर्जी हमको कैसे लेना है और उसको कैसे हमको डिलीवर करना है, बस।
बिल्कुल।
और यही साइंस है
रोज़मर्रा की जो ज़िंदगी हम जीते हैं उसमें वास्तुशास्त्र का क्या महत्व है, क्या बताओगे?
जी। बिल्कुल उसका महत्व है। हर एक चीज़ वास्तु है। आप एक आपने कलर पहना है ब्लैक कलर, आप वास्तु के अकॉर्डिंग उसको पहन सकते हो। जैसे नॉर्थ की दिशा है, आप वहाँ पे ब्लैक कलर करके ब्लू कलर करके आप कोई भी एक्टिविटी कर रहे हो तो उसको आपको बेनिफिट मिलेगा, क्योंकि आप वाटर एलिमेंट से कनेक्ट हो चुके हो। वही अगर आप रेड कलर पहन के आप नॉर्थ में दिशा, नॉर्थ दिशा में बैठते हो तो कहीं ना कहीं आपको अनईजी लगेगा, आपको पता लगेगा कहीं ना कहीं माइंड में डिस्ट्रैक्ट हो रहा है आपको। तो ऑटोमेटिक वह दिशा आपको कनेक्ट करती है। आप इस दिशा में बैठोगे तो आप ग्रीन कलर के साथ में बैठिए, आपको एक अलग फील आएगा, आपको एनर्जी पता, पता लगेगी। आप साउथ में बैठे हो तो आप रेड कलर पहन सकते हो, फायर कलर पहन, पहन सकते हो। अगर आप पश्चिमी दिशा पे बैठते हो तो आप वाइट कलर। आप ये करके देखिए, आप कनेक्ट हो जाइए इस, इस सारे संसार से। जैसे ही आप कनेक्ट होते हो तो ऑटोमेटिक वह एनर्जी, वह ऊर्जा आपसे कनेक्ट होती है और ऑटोमेटिक सब चीज़ आपको मिलने लगती है। लेकिन जो आपके मन में नहीं है ना, वो आपको मिलेगा भी नहीं। आपको अगर कुछ चाहिए तो पहले आपको आपके मन में चाहिए। आप अगर किसी भी चीज़ को ठान लेते हो अपने मन में और वास्तु आपका बैलेंस है, तो कोई भी यंत्र तंत्र मंत्र ऐसा है ही नहीं कि आपको रोक सके वो चीज़ मिलने से। आपको हंड्रेड परसेंट मिलेगा, जो आपकी कैपेसिटी है वैसा पक्का मिलेगा आपको।
उससे ज़्यादा ही मिलेगा।
क्या हम वास्तुशास्त्र से जो है हमारे जीवन की सब जो सभी समस्याएं वो हल कर सकते हैं, या फिर ऐसा कहा जा सकता है कि वास्तुशास्त्र के हिसाब से हम चलते हैं तो क्या हम जीवन में सक्सेस हो पाते हैं?
जी। आ, नहीं, हम ऐसा बिल्कुल नहीं कहते कि हंड्रेड परसेंट आपको वास्तुशास्त्र करने के बाद हंड्रेड परसेंट आपको उसका रिजल्ट मिलेगा। वो इसलिए नहीं मिलेगा, वास्तुशास्त्र जो है उसका एक अलग रिजल्ट है, ठीक है। हमारे घर में हमने कोई भी वास्तु को संतुलित किया तो उसका रिजल्ट हमको मिलेगा थर्टी फाइव परसेंट, ठीक है। इसके बाद हमारे जो प्रारब्ध है, जो भी घटनाएं हमारे पूर्व जन्म में घटित हुई है, जो भूतकाल में घटित हुई है, उसका जो रिजल्ट है वो तो हमको वर्तमान में मिलेगा ही मिलेगा। आप ऐसे कैसे भूल सकते हो कि वास्तुशास्त्र के और पुरानी चीज़ों को भूल गए? उसका जो रिजल्ट है वह भी आपको पैंतीस परसेंट मिलने ही वाला है और थर्टी परसेंट है आपका कर्म। अगर आपने वास्तु कर लिया, ठीक है, सभी सभी प्रकार से अच्छे वास्तु कर लिया और हम अच्छे कर्म नहीं कर पा रहे, कर्मों में कमी है, ऊर्जा में कमी है, तो हमको रिजल्ट कैसे मिलेगा? एक सीधी सी मैं आपको बात बताना चाहता हूँ। मान लीजिए कि किसी व्यक्ति ने हमारे घर में, आपके घर में बहुत अच्छा वास्तु कर लिया, सभी चीज़ें को बैलेंस कर लिया। अगर वह व्यक्ति शराब पीकर रात को गाड़ी लेकर रॉन्ग साइड से जा रहा है तो उसका एक्सीडेंट होगा कि नहीं होगा? हंड्रेड परसेंट होगा, है ना? तो हंड्रेड परसेंट इसका एक्सीडेंट होगा क्योंकि यह उसका कर्मों का पार्ट है, उसने कर्म गलत किया है। वास्तु अलग चीज़ है, हमारे कर्म एक अलग चीज़ है।
हम्म, हम्म।
वास्तु का रिजल्ट अपने को मिलेगा ही मिलेगा, पक्का मिलेगा। लेकिन आप अगर आपके कर्मों को भी सही तरीके से आप उधर लेके जाते हो अच्छे तरीके से, तो उसका रिजल्ट उसमें प्लस हो जाएगा। इसके बाद में जो प्रारब्ध में जो चीज़ें घटित हो चुकी है उसको आप ख़त्म तो नहीं कर सकते, लेकिन उसको बैलेंस करने के लिए एक सही तरीके से जो प्लेनेटरी पोजीशन हमारे पत्री की है, तो उस पत्री को ज्योतिष गणना के अनुसार उसको हम बैलेंस कर सकते हैं।
हम्म।
उस प्लेनेट को देखते हुए जो भी हमारी महादशा चल रही है करंट में, हमारे अंतर्दशा करंट में चल रही है, उसको हम देखकर उसके रिजल्ट्स को बैलेंस करने के लिए उस प्रकार से हम आगे बढ़ सकते हैं। लेकिन ज़रूरी है कि इन तीनों लेवल पर हमको काम करना है। अगर हम ये देखते हैं कि मुझे बस मेरा वास्तु कर लिया, मैंने ठीक कर लिया तो मैं बहुत आगे बढ़ूंगा, ऐसा ही नहीं, मुझे बहुत सक्सेस मिलेगा, ऐसा ही नहीं। मैं आपको सीधा बोल दूँ, आपको करना पड़ेगा, कर्म तो करना पड़ेगा, है ना।
बिल्कुल उसी दिशा में कर्म भी करना जरूरी।
अगर हमने इन्होंने वास्तु कर लिया, आपने वास्तु कर लिया, आप ये समझ रहे हो कि हाँ अभी वो पूरा हो गया मुझे, अभी मुझे कुछ नहीं चाहिए, अभी इन्होंने आचार्य जी ने कर दिया, सुदर्शन वास्तु जी ने, हाँ अभी ओके हो गया, ऐसा होगा नहीं।
हम्म।
आपको जो बताया जाएगा, आपको जो कर्मों के अनुसार आगे बढ़ना है, अगर आप सही तरीके से बढ़ोगे नहीं तो उसका रिजल्ट भी मिलने मिलेगा नहीं आपको। कर्म भी जरूरी है, जो पुराने प्रारब्ध है उसको बैलेंस करने के लिए जो भी प्लानिटरी पोजीशंस महादशा अंतरदशा में बता रही है, वो प्लानट को बैलेंस करने के लिए वो चीज़ें भी आपको करना पड़ेगा और वास्तु को भी आपको ठीक रखना पड़ेगा। तो आप हंड्रेड परसेंट, मैं आपको हंड्रेड परसेंट बोल रहा हूँ कि आप आगे बढ़ोगे, आपको सक्सेस मिलेगी। हमारे घर में हमको क्या चाहिए? देखिए, हमको नई अपॉर्चुनिटी चाहिए, हमारे को हमारी हेल्थ अच्छी चाहिए, क्लियरिटी ऑफ माइंड चाहिए हमारे को, हमको फन चाहिए, रिक्रिएशन फन चाहिए हमारे को, हमारे को कनेक्टिविटी चाहिए, हमारे को फायर चाहिए, पैसा चाहिए हमारे को, नेम और फेम चाहिए। इसके बाद में हमको कनेक्टिविटी चाहिए, एजुकेशन चाहिए, सेविंग चाहिए, गेन्स चाहिए और हमारे को संपर्क चाहिए, सपोर्ट चाहिए। अगर इन सभी चीज़ों को हमारे घर में चाहिए तो उन सभी चीज़ों को आपको बैलेंस करना पड़ेगा और वो बैलेंस करने के बाद इन चीज़ों को आपको मिलना ही है, क्योंकि उसकी प्रकृति है वो देने की। हम मांगेंगे तो वो मिलेगा, वो संतुलित होगा तो मिलेगा, और वो देने से आपको कोई नहीं रोक सकता, क्योंकि देना उसका काम है।
बिल्कुल।
क्योंकि वास्तु ही बोलता है तथास्तु, जैसा वास्तु है वैसी आपको मिलेगा। घट घटना घटाकार, जैसा आपका घट है वैसे ही घटनाएँ उस प्रेमाइसिस में घटेगी और उसके वाइब्रेशन उस प्रेमाइसिस में वैसे ही घटित होंगे। तो इस प्रकार से हमको चलना है। आपका घट अच्छा रखिए, अच्छे घटनाएँ घटेंगी और आपको, आपके घर को और आजू बाजू के जो भी प्रेमाइसिस है उनको भी उसके पॉजिटिव वेव्स मिलेंगे और सभी का कल्याण होगा। और यही कहता है वास्तु।
अ, घर में सुख समृद्धि के लिए क्या किया जाना चाहिए वास्तुशास्त्र के हिसाब से, क्या बताओगे? मतलब आम लोगों का ये अ, रहता है कि हाँ घर में बरकरार रहे सुख समृद्धि, इसके लिए वास्तुशास्त्र के हिसाब से चलना चाहिए, तो क्या किया जाना चाहिए?
जी। जी। आ, आप ये देखिए कि जो हमारे घर की जो दिशाएँ है, पहले तो आपको पहले इंगित कर लेनी चाहिए कि भी हमारा जो दिशा है, जैसे पूरब दिशा है, दक्षिण दिशा है, पश्चिम दिशा है, उत्तर दिशा, ये कौन सी है, उसके अकॉर्डिंग उसी दिशा में उसी प्रकार के एलिमेंट्स के आप एक्टिविटीज़ कीजिए। जैसे दक्षिण दिशा है या फिर फायर एलिमेंट्स है वहाँ पे, तो आप किचन, किचन से संबंधित वहाँ पर आप कोई भी एक्टिविटीज़ कर सकते हो। वहाँ पर कोई भी वाटर नहीं जाना चाहिए, पानी नहीं जाना चाहिए, इसका आप ध्यान रखिए।
हम्म।
वहाँ पर किसी भी प्रकार का बोर नहीं करना चाहिए आपने फायर एलिमेंट में, तो ऑटोमेटिक वह चीज़ें बैलेंस रहेगी। घर में जो पैसे की कमतरता आपको पता नहीं लगेगी कि कभी हुई है। इसके बाद में अगर उत्तर दिशा है तो वहाँ पे कभी किचन नहीं बनाना चाहिए आप लोगों ने। अगर आप किचन बनाते हो तो आपको अपॉर्चुनिटीज़ नहीं मिलेगी, क्रिएट नहीं होगी, हेल्थ की इश्यूज आएंगे, तो वहाँ पर नहीं बनाएंगे तो वो संतुलित रहेगा। तो इस प्रकार से आपके घर में सभी चीज़ों को आप कैटेगराइज करके उसका बैलेंस कर सकते हो। पूर्व दिशा में आप प्लांट्स लगा सकते हो अच्छे वाले, तो उसका भी बेनिफिट आपको मिलेगा। तो इस प्रकार से आप आपके घर को खुद डिज़ाइन कर सकते हो। लेकिन ज़रूरी है कि आप इस शास्त्र से कनेक्ट होने के बाद आगे बढ़े। अगर आप कनेक्ट नहीं होगे, आपको समझ में नहीं आएगा, गलत तरीके से किसी भी चीज़ को आप एनालिसिस करोगे तो उसका रिजल्ट भी गलत ही आने वाला है। आप, आपको अगर कोई बीमारी है, कोई बड़ी बीमारी है, तो आप क्या करते हो, बड़े डॉक्टर के पास जाते हो। उसका एनालिसिस अलग होता है, उसका एक्सपीरियंस अलग होता है, उसको सभी चीज़ों का नॉलेज होता है।
हम्म।
तो वह देखने के बाद पता लगा लेता है कि भाई इसको क्या बीमारी है और किस प्रकार से हो सकती है। ठीक वास्तव में ऐसी ही चीज़ें हैं। अगर आपका एक्सपीरियंस इसमें हमारा है और सही तरीके से हम उसको एनालिसिस करके वो जो प्रॉब्लम्स है उसको डायग्नोसिस कर सकते हैं तो उसका हल भी निकाल सकते हैं। लेकिन पता लगना चाहिए कि जब भी आप कोई मकान बनाते हो तो उस किस प्रकार से उसको बनाना चाहिए। मैं तो सभी लोगों से कहना चाहता हूँ कि जब भी आप कोई नया मकान बनाते हो तो शास्त्र के हिसाब से उसको डिज़ाइन करना चाहिए ताकि भविष्य में आपको कोई भी किसी प्रकार की तोड़फोड़ ना करना पड़े।
तो हमारे साथ वास्तु आचार्य गोपाल ढोमणे जी थे और इन्होंने वास्तु शास्त्र के बारे में जो है हमें बहुत अच्छी जानकारी दी है। ऐसे ही और जानकारी के साथ हम आपसे मिलते रहेंगे। देखते रहिए BCN news. नमस्कार।